Hello and welcome to MM academy. मैं हूं shashank lakhera. अब तक जो है आपने सुन लिया होगा कि MiG 21 Bison क्रैश हो गया है बाड़मेर में। जी हाँ, बाड़मेर जगह आपको राजस्थान में देखने को मिलेगी और इसमें जो दो पायलट हैं वो शहीद हो गए हैं। देखो सिंपली अब जो है MiG 21 को एक कॉफिन कहा जाता है, मतलब फ्लाइंग कॉफिन, जो कि उड़ता हुआ ताबूत, मतलब इसमें जो भी बैठा वो जो है बिल्कुल यहाँ पे मरेगा ही मरेगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो एक्सपर्ट्स यहाँ पे ये कहते हैं कि MiG 21 जो है बिल्कुल सेफेस्ट एयरक्राफ्ट है। इस पे कोई भी दो मत नहीं है कि MiG 21 एक ख़राब एयरक्राफ्ट है, इस पे जो है लोगों की डेथ होती है। देखो MiG 21 भारत जो है 1960 से यूज़ कर रहा है। ये मेनली रशिया के जो है आपको देखने को मिलेंगे। 65 के वॉर में भी इसी को यूज़ किया गया था, 71 में भी इसको जो है यूज़ किया गया। तो मेनली इंडिया में एक मेजर रोल जो है आपको MiG 21 का देखने को मिलेगा। इस पे आर्टिकल भी रिसेंट टाइम का, not a flying coffin, data shows MiG 21 has been the safest fighter jet with the Indian air force. देखो हाल ही में क्या हुआ कि कई सारे क्रैशेस जो है उनको देखने को मिले। अब रिसेंटली इंडिया का जो MiG 21 Bison fighter jet है वो क्या हुआ, वो क्रैश हुआ। इसके पहले भी कई सारे क्रैशेस हुए, लेकिन देखो किसी भी जो फाइटर जेट होता है उसकी जो कैपेबिलिटीज़ है वो उनके फ्लाइंग आवर्स पे जो है नापते हैं, मतलब कितना फ्लाइंग आवर्स उसका रहा है, कितने साल जो है इन्होंने सर्विस दी है। तो मेनली इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो जो MiG 21 का टेन्योर है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। लेकिन अब इंडियन एयरफोर्स अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि हम जो प्रोक्योरमेंट है उसको यहाँ पे बढ़ा दें और जल्द से जल्द MiG 21 की जो फ्लीट है उसको जो है हम क्या करें, पूरी तरीके से अलग कर दें। तो मेनली आज के समय जो है इनकी जगह जो हमारे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है तेजस वो ले सकते हैं। इसके अलावा हाल ही में इंडिया ने 36 राफेल भी जो है परचेज करे हैं फ्रांस से। अब देखो रिसेंटली क्या हुआ कि इंडियन एयरफोर्स का जो MiG 21 Bison है वो क्रैश हुआ राजस्थान के बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में। अब आप बोलोगे कि भाई MiG 21 और मिग बाइसन में डिफरेंस क्या है? और देखो जिस फाइटर जेट की हम बात कर रहे हैं वो वही फाइटर जेट है जिसने F-16 को गिराया था। F-16 एक चाइनीज मेड फाइटर जेट है जो कि पाकिस्तान की एयरफोर्स यूज करती है। अब हुआ क्या था कि 2019 में जब स्टैंड ऑफ हुआ तो अभिनंदन वर्तमान ने पाकिस्तान के F-16 fighter jet को शूट डाउन किया था और किससे किया था, हमारे MiG 21 Bison से। जी हाँ, MiG 21 Bison लेके ये पाकिस्तान में घुस गए थे और फिर इसके बाद जो है इनका भी जो फाइटर जेट है उसको जो है शूट डाउन कर दिया गया। तो मेनली जो है ये बाहर आ गए थे, इनको जो है वापस यहाँ पे पाकिस्तान ने रख लिया था और फिर 16 घंटे बाद जो है इनको वापस छोड़ दिया गया था। और अब रिसेंटली राजस्थान के बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में जो हमारा MiG 21 है वो क्रैश हो गया है। इस पे आपको ट्वीट भी देखने को मिलेगी राजनाथ सिंह की। ये ट्वीट है, हमारे दो एयर वॉरियर्स जो हैं उनकी डेथ हो गई है, वो शहीद हो गए हैं। हमारा MiG 21 जो ट्रेनर एयरक्राफ्ट है वो क्रैश हो गया है।
और हमारे जो दो पायलट शहीद हुए हैं उनमें से एक हैं लेफ्टिनेंट अद्वैत बाल, इसके अलावा जो दूसरे हैं वो हैं विंग कमांडर एम राणा। तो इनको जो है दिसंबर 2005 में कमीशन किया गया था। इसके अलावा ये आप देखोगे तो जून 2018 में जो है इनको कमीशन किया गया था। तो मेनली इनकी जो है डेथ हो गई है, ये जो है शहीद हो गए हैं। तो डिस्कस करेंगे मैं इस वीडियो में कि एक्चुअली में MiG 21, MiG 21 Bison है क्या, इनके बीच का डिफरेंस क्या है, इसके अलावा अभी भारत कौन कौन से जो फाइटर जेट्स है उनको यूज़ करता है। तो काफ़ी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज तो कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना होगा। आप दो वीडियो लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे। उसके बाद आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी लॉग इन कर सकते हो। ना देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल तो MiG 21 एक सोवियत एरा का single engine multi role fighter ground attack aircraft है। ये एक जमाने में इंडियन एयरफोर्स फ्लीट की बैकबोन हुआ करता था। आपको याद होगा 1965, 1971 जो हमने वॉर लड़े, इन सब में MiG 21 ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। इसके अलावा कई बार तो ये भी कहा जाता है कि मिराज से अच्छे तो हमारे MiG 21 है ना। अब अगर हम बात करें भारत के एयर कमांड्स की, तो आपको मेनली सात जो एयर कमांड्स है वो देखने को मिलेंगे। इनमें एक सेंट्रल एयर कमांड है जो कि प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है, ईस्टर्न एयर कमांड है शिलोंग मेघालय में, साउदर्न एयर कमांड है तिरुवनंतपुरम केरला में, सदर्न वेस्टर्न एयर कमांड है गांधीनगर गुजरात में, वेस्टर्न एयर कमांड है न्यू दिल्ली में, ट्रेनिंग कमांड है बैंगलोर में, इसके अलावा मेंटेनेंस कमांड आपको नागपुर में देखने को मिलेगी। तो टोटल सात एयर कमांड जो है हमको देखने को मिलती हैं। अब अगर हम बात करें कि भारत कौन कौन से जो फाइटर जेट्स हैं उनको यूज करता है, तो हाल ही में आपको पता हुआ कि हमने डसॉल्ट राफेल परचेज किए जो कि मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है। छत्तीस राफेल भारत के पास हैं और फ्रांस ने जो है इसको डेवलप किया है। इसके बाद सुखोई सु थर्टी जो कि रशिया का मल्टी रोल है, सुखोई थर्टी एम के आई जो वेरिएंट है वो भी हमको देखने को मिलता है। और भारत के पास दो सौ बहत्तर फाइटर जेट्स हैं सुखोई। इसके बाद अगर हम बात करें लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की, तो ये मल्टी रोल है, एम के वन थर्टी वन जो है ये हमको देखने को मिलते हैं। MiG 29 रशिया से ओरिजिन हुए और ये MiG 29 अपग्रेडेड है, हमारे पास 65 है। मिराज 2000 फ्रांस के हैं, ये भी मल्टी रोल हैं और देखो इनको भी भारत ने जो है क्या किया है, अपग्रेड किया है, तो ये भी हमारे पास 51 आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जगुआर हैं तो ये यूनाइटेड किंगडम के हैं, ग्राउंड अटैक है, ये 130 है। MiG 21 भारत के पास 127 है, मतलब बाइसन जो कि अपग्रेडेड है, ठीक है। और अभी भी 127 जो है हम यूज करते हैं, मतलब आप मान के चलो कि चार से पांच फ्लीट जो है हमको MiG 21 की देखने को मिलेगी। वहीं देखो कई सारे जो है उनके ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट भी जो है आपको देखने को मिलेंगे। ना अब रिसेंटली हुआ क्या कि MiG 21 Bison जो कि सोवियत यूनियन का है, अब देखो MiG 21 Bison जो है ये अपग्रेडेड वर्जन है MiG 21 का, ठीक है, और इसको इंडियन एयरफोर्स काफी समय से यूज कर रही है। 1960 में इनको जो है इंडक्ट किया गया था और 65 के वॉर में, 75 के और 65 के वॉर में, 71 के वॉर में एक मेजर रोल आपको जो MIG 21 है उनका देखने को मिलेगा। और इसमें MiG 21 Bison में मॉडर्नाइज रडार है, इलेक्ट्रॉनिक है, कैपेबल है इसकी कि ये बियॉन्ड विजुअल रेंज जो है एयर टू एयर मिसाइल को फायर कर पाए। वहीं अगर आप MiG 21 के पुराने वेरिएंट देखोगे तो उनमें ये सब कैपेबिलिटीज जो है हमको देखने को नहीं मिलती। अब देखो आज के समय ये जो एयरक्राफ्ट्स है ना, इनके आपको पुअर सेफ्टी रिकॉर्ड देखने को मिलेंगे। और ऐसा कहा जाता है कि इंडियन एयरफोर्स जो है पूरी जल्द से जल्द प्रोक्योरमेंट कर रही है, जल्द से जल्द दूसरे देशों से जो एयरक्राफ्ट्स हैं उनको जो है परचेज किए जा रहे हैं। इसके अलावा हमारे देश में भी जो इंडिजीनियसली मेड एयरक्राफ्ट्स हैं उनको हम जो है यहाँ पे परचेज कर रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि नेक्स्ट डिकेड तक, मतलब आने वाले 10 सालों में आपको देखने को मिलेगा कि हम अपने पूरे एयरक्राफ्ट को जो है, जो मॉडर्न एयरक्राफ्ट हैं उनसे जो है चेंज कर देंगे। ना ये बात तो हो गई कि MiG 21 एक बहुत ही खराब एयरक्राफ्ट है, लेकिन जो एक्सपर्ट्स है वो यहाँ पे ये भी कहते हैं कि MiG 21 के जैसा एयरक्राफ्ट जो है हमको देखने को नहीं मिलेगा, मतलब फाइटर जेट जो है MiG 21 के जैसा कोई भी नहीं है। अब इसके कुछ ना कुछ रीजंस हैं, तो जी हाँ बिल्कुल हैं। देखो पहली बात तो किसी भी फाइटर जेट की जो कैपेबिलिटी है ना उसके फ्लाइंग आवर्स पे जो है नापी जाती है। ऐसा नहीं है कि उसकी पुअर परफॉर्मेंस नहीं है। आप देखो भी 1960 में इनको इंडक्ट किया गया था, 1960 में इसको इंडक्ट किया, उसके बाद अभी चल रहा है 2023, तो कई लंबी सर्विस जो है आपको MiG 21 की देखने को मिलेगी। इसके अलावा इसको हमने अपग्रेड भी किया। और देखो आप कैसे कह सकते हो कि MiG 21 एक खराब एयरक्राफ्ट है, आप खुद सोच के देखो MiG 21 से F-16 को उड़ा दिया था अभिनंदन वर्तमान ने, ठीक है, जो अभिनंदन थे उन्होंने F-16 को जो उड़ा दिया था MiG 21 से। तो मेनली कहीं ना कहीं ये कहना जो है सही नहीं है कि MiG 21 जो है यहाँ पे खराब एयरक्राफ्ट से। हाँ ये ज़रूर है कि ये पुराने हो चुके हैं तो इनको जो है बिल्कुल हमको बदलना चाहिए। तो कहीं ना कहीं इंडियन एयरफोर्स जो है बिल्कुल यहाँ पे कोशिश कर रही है और इंडियन एयरफोर्स यही स्टेटमेंट देती है कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द हम जो अपने फाइटर जेट्स हैं उनका जो है प्रोक्योरमेंट बढ़ाएंगे और अपनी फ्लीट को जो है और मजबूत करेंगे। और MiG 21 धीरे धीरे करके जो है इनको रिप्लेस किया जा रहा है। तो अब मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आपके ओपिनियन क्या है, आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।